क्या वाराणसी का मामला सिर्फ वाराणसी में kashi विश्वनाथ मंदिर के एक हिस्से को तोड़कर मस्जिद का ढांचा बनाने तक सीमित कर दिया जाएगा? आखिर उन चीखों का क्या होगा जो यहाँ एक दशक पहले यानी पाँच साल के अंतराल में कई बार सुनाई दी थी? वो चीखें जिनसे धर्म और ज्ञान की नगरी kashi बार बार सहम उठी थी। रक्त से बार बार लाल हुई kashi की धराधाम का ये जिक्र आज उठना जरूरी है, या कहो शाहजहां ओरंगजेब के साथ साथ आज के वलीउल्लाह का जिक्र भी यहाँ जरूरी होना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, rang de basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप। मैं हूं rajeev choudhary. 7 मार्च 2006 की शाम थी। हल्की सी ठंड वातावरण को बेहद खुशनुमा बना रही थी। kashi के मंदिरों में श्रद्धालुओं की लंबी कतारें थी। कहीं मां गंगा की आरती तो कहीं वेदों के मंत्र तो कहीं हनुमान चालीसा का पाठ हो रहा था। मंदिरों के घंटे घड़ियालों की आवाज मन को शांति प्रदान कर रही थी। तभी अचानक संकट मोचन मंदिर के पास एक तेज धमाके की आवाज आई और इस आवाज के साथ ही लाशें ही लाशें और दर्जनों लोग घायल दिखाई देने लगे। ब्लास्ट की गूंज इतनी तेज थी कि आधा शहर किसी बड़ी घटना से सहम उठा। जैसे ही लोग जान बचाने को इधर उधर भागे, ठीक उसी वक्त एक और धमाका कैंट रेलवे स्टेशन के पर्यटक रूम के बगल में होता है। वहां भी लाशों और घायलों के साथ साथ जमीन खून से लाल रंगी आती है। लाशों की गिनती में 27 लाश और 160 से ऊपर घायल लोग सरकारी रजिस्टर में दर्ज हो जाते हैं। हालांकि लाशों और घायलों की गिनती इससे आगे भी बढ़ती, तब तक गोदलिया दूध मंडी के पास दो कुकर बम ब्लास्ट होने से पहले ही बम स्क्वाड टीम डिस्फ्यूज कर देती है। kashi के लिए खून और बिखरी लाशें नई नई थी, बल्कि इससे एक साल पहले 23 फरवरी 2005 को भी दशाश्वमेध घाट पर ब्लास्ट में 5 श्रद्धालुओं की जानें गई थी। 23 नवंबर 2007 को कचहरी में दो बम धमाकों ने 9 लोगों को मौत की नींद सुला दिया था। फिर 7 दिसंबर 2010 को शीतला घाट के बम धमाके में एक छोटी सी मासूम बच्ची समेत 2 लोगों की मौत और 20 लोग घायल हुए थे, जिनमें कुछ विदेशी पर्यटक भी थे। इन हमलों के बाद हमेशा की तरह नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से लेकर फोरेंसिक साइंस एक्सपर्ट तक ने ब्लास्ट स्थल से सैंपल इकट्ठा किए और वापस चले गए, जो आज तक लौटकर kashi नहीं आए। तब तक किसी को कोई जानकारी नहीं थी हमलावर कौन था, किसने हमले कराए, किसके दिमाग में ये मौत के जुनून की सनक पैदा हुई। फिर अचानक इंडियन मुजाहिदीन ने एक ईमेल के जरिए ब्लास्ट की जिम्मेदारी ली। इन बातों को आज लगभग 16-17 साल बीत गए। कभी चुनाव, कभी कोरोना, कभी आईपीएल, ऐसी खबरों के बीच लोग इस नरसंहार को करीब करीब भूल चुके हैं। नतीजा उस दिन क्या हुआ था और उस कांड को अंजाम देने वालों में कुछ लोग अभी भी जेल में बंद हैं, लेकिन उन पर मुकदमा चलाने की कोई पहल नहीं की जा रही है। ऐसा नहीं था कि कार्रवाई नहीं हुई, उस समय उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह जी की सरकार थी, पुलिस की जांच शुरू भी हुई थी। विस्फोट के करीब 28 दिन बाद यानी 5 अप्रैल 2006 को इस मामले में पुलिस ने प्रयागराज के फूलपुर गांव से एक इमाम वलीउल्लाह समेत एक अन्य आतंकी समीम को गिरफ्तार किया था। इनके तार इंडियन मुजाहिदीन से जुड़े पाए गए थे। साथ ही इनके पास से एक असल्ट राइफल, हथगोले और प्लास्टिक विस्फोटक आदि सामान बरामद हुए थे। दोनों को 10 साल कैद की सजा दे दी गई थी। लाचार कानून व्यवस्था देखिए, इतने बड़े धमाके और दर्जनों लोगों को मौत की नींद सुलाने वालों को सिर्फ 10 साल की सजा दी गई। जबकि उत्तर प्रदेश पुलिस ने आरोप लगा था कि वलीउल्लाह ने ही kashi ब्लास्ट के लिए तीन बांग्लादेशी आतंकवादियों को विस्फोटक और प्रेशर कुकर दिए थे। वे तीन बांग्लादेशी आतंकवादी कौन थे, मुलायम सिंह जी ने जानने की कोई पहल नहीं की और आज तक ये पता भी नहीं लगा जा सका। जबकि ये इंडियन मुजाहिदीन का सिर्फ kashi ब्लास्ट नहीं था, उस दौरान इंडियन मुजाहिदीन ने 2005 में दिल्ली में बम धमाके किए थे। फिर जुलाई 2011 में मुंबई के ट्रेनों में ब्लास्ट किए थे। लेकिन वाराणसी के मामले में तो जो नए सबूत सामने आए थे उनकी जांच करने से भी मना कर दिया गया था। ऐसे में सवाल उपज जाता है कि क्या ये हमले खुद ब खुद हुए थे? क्या आरडीएक्स खुद प्रेशर कुकर में जाकर बैठ गई थी और क्या प्रेशर कुकर खुद चलकर संकट मोचन मंदिर और रेलवे स्टेशन पर पहुंचे थे? कोई तो जिहादी रहा होगा, कोई तो आरोपी रहा होगा, किसी को तो मजहब की सनक उठी होगी जिसने धमाके करके बड़ी संख्या में निर्दोष श्रद्धालुओं को मौत की नींद सुलाया था। असल में कहानी का एक पहलू वलीउल्लाह पर टिका है और दूसरा पहलू है सादिक इसरार शेख के नाम पर, जिसे साल 2006 में ही अहमदाबाद में कई जगह बम धमाके करने के आरोप में फांसी की सजा सुनाई गई। बताया जाता है कि उस समय मुंबई की एक झोपड़पट्टी में रहने वाले इसरार के दिमाग में जिहाद उफान मार रही थी। ऐसा इसरार अकेला नहीं था, बल्कि इस काम में उसका एक रिश्तेदार मुजाहिद सलीम आजमी, जो संगठित अपराध की दुनिया से जुड़ा हुआ था, उसने ही सादिक इसरार का परिचय गिरोह के सरदार आसिफ रजा खान से कराया था। फरवरी 2001 में इसरार को लश्कर तोयबा में ट्रेनिंग लेने के लिए पाकिस्तान भेज दिया गया और वापस लौटकर उसने उस जिहादी गिरोह को जन्म लेते और मजबूत होते देखा, जो बाद में इंडियन मुजाहिदीन के नाम से जाना गया। रिपोर्ट बताती है नवंबर 2005 में इसरार शेख ने 6 किलोग्राम अमोनियम नाइट्रेट जेल नाम का विस्फोटक हासिल किया था। रियाज शाहबंदरी और इंडियन मुजाहिदीन के गुर्गे अबू रशीद अहमद द्वारा इसे ही आलम के हाथों आजमगढ़ भेज दिया गया था। इनमें एक नाम वलीउल्लाह का भी है, जो इस हमले का मास्टरमाइंड है। शेख ने बताया था कि बम लगाने वाले उस दिन सुबह बस से बनारस पहुंचे थे और ग्रुप के कमांडर आतिफ अमीन ने आरिज खान के साथ मिलकर इन प्रेशर कुकर बमों को संकट मोचन मंदिर में लगाया। रेलवे स्टेशन में बम असद खान और मोहम्मद सरवर आजमी आदि ने लगाए थे और वापस वे लोग सराय मीर लौट गए।
अब आपके दिमाग में सवाल उफन रहा होगा, आखिर ये लोग कौन थे और अब कहाँ हैं? जिन लोगों के नाम आए उनमें से कुछ जीवित है, बाकी इंडियन मुजाहिदीन नेटवर्क का केंद्रीय कमांडर आतिफ अमीन दिल्ली पुलिस के साथ मुठभेड़ में मारा गया था। आखिरी बार इस्लामिक स्टेट के प्रचार वीडियो में दिखा अबू रशीद अहमद के बारे में कहा जाता है कि वो सीरिया में मारा गया। शहनवाज आलम के बारे में कहा जाता है कि वो इराक के मोसुल में अमेरिकी घेराबंदी में मारा गया। आरिज खान अभी जेल में है और बाटला हाउस कांड में शामिल होने के आरोप में मिली फांसी की सजा के खिलाफ अपील कर रहा है। असद खान के ऊपर इंडियन मुजाहिदीन द्वारा किए गए हमलों से जुड़े होने के कारण आतंकवाद के मामले में मुकदमा चलाया जा रहा है। मोहम्मद सरवर को जयपुर के एक बम कांड में शामिल होने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। जांच के लिए कई अभी मामले पेंडिंग है, लेकिन क्या उन्हें कोई देखेगा या इन हत्याओं के मास्टरमाइंड का जिक्र भी होगा? क्योंकि इस आतंकवादी घटना को याद करके kashi की जनता आज भी सिहर उठती है। इतने साल बीत जाने के बाद भी जनता के जेहन में 7 मार्च 2006 याद आ ही जाता है। आज तक इस मामले में दोषियों को सजा नहीं मिल पाई। इस पूरी दिल दहला देने वाली घटना में गिरफ्तारी बस एक आरोपी वलीउल्लाह की हुई थी, जो मास्टरमाइंड था। बाकी जांच एजेंसी के हाथ अभी भी खाली है। वलीउल्लाह का मुकदमा लड़ने से वाराणसी के वकीलों ने साफ इनकार कर दिया था। इतना ही नहीं, वाराणसी कचहरी में उस पर हमला भी हुआ था। इसके बाद ही हाई कोर्ट ने यह केस गाजियाबाद जिला जज न्यायालय में स्थानांतरित कर दिया था। लेकिन इस सब के बाद भी kashi की जनता को आज भी न्याय का इंतजार है और सवाल है कि आखिर कब धर्मनिरपेक्षता वाला गैंग वलीउल्लाह के लिए फांसी की मांग करेगा या फिर ये मामला भी मंदिर मस्जिद के बीच भुला दिया जाएगा।